Hello students, welcome to Allotrope classes, one step ahead for learning, where we help you to achieve your goals. Students, uh, today's our topic is uses of convex mirror. आज हम डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में Convex Mirror के कुछ important uses. Okay, first use जो हमने लिया हुआ है यहाँ पर कि convex mirror is used as a side view mirror on the passenger side of a car. देखिए आप सभी व्हीकल देखे होंगे सभी ने, कार में साइड में एक मिरर प्रेजेंट होता है जो पैसेंजर की साइड में प्रेजेंट होता है साइड व्यू को देखने के लिए, ठीक है। तो उसमें Convex Mirror का यूज़ किया जाता है क्योंकि Convex Mirror जो है किसी भी ऑब्जेक्ट की इमेज को इरेक्ट पोजीशन पर बनाता है, इरेक्ट बनाता है और इमेज को छोटा बनाता है, जिससे कि बैक साइड में जो कार्स आ रही हैं पैसेंजर कार की, तो पीछे का व्यू उस पैसेंजर को, उस ड्राइवर को इजीली क्लियरली दिखाई दे जाए, ठीक है। तो वहाँ पर साइड व्यू मिरर में जो मिरर प्रेजेंट होता है वो Convex Mirror ही होता है। ओके, नेक्स्ट है convex mirror is suitable for convenient shops and big supermarket and any other corner where need anti thief, ठीक है। शॉप्स में और सुपर मार्केट्स में चोरों से बचने के लिए, उन पर नज़र रखने के लिए Convex Mirror यूज़ किया जाता है कन्वीनियंट शॉप्स पर और बिग सुपर मार्केट्स में। It is used in the turning of the road and parking. Roads पर और पार्किंग में भी Convex Mirror का यूज़ किया जाता है और बिल्डिंग्स में, बिग बिग बिल्डिंग्स में Convex Mirror का ही यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट है they are also used in making lenses of sunglasses. Sunglasses जो आते हैं आपके गॉगल्स जो आते हैं उनमें जो लेंसेज प्रेजेंट होते हैं सनलाइट को रिफ्लेक्ट करने के लिए, वहाँ पर भी Convex Mirror यूज़ किया जाता है। साथ ही मैग्नीफाइंग ग्लासेस में भी Convex Mirror का ही यूज़ किया जाता है। ओके, नेक्स्ट है they are used in securities and they are used in telescope. Securities में यूज़ किया जाता है, टेलीस्कोप्स वगैरह बनाने के लिए Convex Mirror का ही यूज़ किया जाता है। साथ ही जो लाइट रिफ्लेक्टर्स होते हैं, स्ट्रीट लाइट रिफ्लेक्टर्स, वहाँ पर भी लाइट को काफ़ी बड़े एरिया में स्प्रेड करने के लिए Convex Mirror का ही यूज़ किया जाता है। साथ ही रोड्स के कॉर्नर्स पर जो कार आ रही हैं, जा रही हैं, उनके कॉलिजन को, आपस में टकराव को रोकने के लिए, अवॉइड करने के लिए ही वहाँ पर Convex Mirror का यूज़ किया जाता है, ठीक है। जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि बिल्डिंग्स में, जैसे बड़ी-बड़ी बिल्डिंग्स में हमारे Convex Mirror यूज़ किया जाते हैं, साथ ही बड़े-बड़े ऑफिसेज में, स्टोर रूम्स में, स्टोर्स में, हॉस्पिटल्स वगैरह में भी Convex Mirror का यूज़ किया जाता है। Okay, convex mirror are used to let people see around the corner so that they can avoid running into each other and prevent any collision.
Convex mirror used in vehicle, vehicle में अभी आपको मैंने एक्सप्लेन किया है, और साथ ही ऑटोमोबाइल जो व्हीकल्स होते हैं उनमें क्या यूज़ किया जाता है, कॉन्वेक्स मिरर ही यूज़ किया जाता है, ताकि जो लाइट रेज है, लाइट बीम ऑफ लाइट है, वो उसे डाइवर्ज कर सके और उनकी वर्चुअल इमेजेस का फॉर्मेशन कर सके। Okay, clear. Convex mirror are also used for security purposes in various places like ATMs, bank customers. Okay, ATMs वगैरह में यूज़ किया जाता है कॉन्वेक्स मिरर का। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट यूजेस थे हमारे कॉन्वेक्स मिरर के, जो कि एक या दो यूज़ आपसे एग्जाम में वन मार्क्स में पूछे जा सकते हैं। तो ये आज का वीडियो काफ़ी छोटा सा था, हमारा छोटा सा टॉपिक था कॉन्वेक्स मिरर के यूजेस का। तो आई होप आपको ये यूजेस समझ में आए होंगे और आप इन्हें अच्छे से लर्न कर पाएंगे। Okay, so that's it for today. Hope you enjoyed the video and thanks for watching.